हाय दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपका चैनल यार संजीव में। तो दोस्तों आज आपके लिए मैं और एक नई वीडियो लेके आ चुका हूं। आज के वीडियो में दोस्तों आप लोगों को बताऊंगा, अगर आपका पास कोई credit card नहीं है दोस्तों तो आप लोग कैसे credit card apply कर सकते हैं एक्सिस बैंक में, और आपका ओनली सेवन डेज़ का अंदर आपको क्रेडिट कार्ड मिलने वाला है। तो कैसे करना है दोस्तों पूरा डिटेल्स इस वीडियो में बताने वाला हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को स्किप ना करते हुए पूरा वीडियो को वॉच कीजिए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहले आप लोग एक्सिस बैंक का ये साइट पे आ जाना होगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिर भी आप लोग अगर गूगल में एक्सिस बैंक बोल के सर्च कीजिएगा तो आप लोग को पहला लिंक इसी का मिल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखने मिल जाएगी। ये ऑफिशियल साइट है एक्सिस बैंक का, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन यहाँ पे दिखने में मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है ना, credit card apply करना है दोस्तों। तो यहाँ पे आप लोग अकाउंट भी लॉगिन कर सकते हैं दोस्तों, डिजिटल अकाउंट अगर करना है दोस्तों तो ठीक है। तो आपको credit card से मतलब है दोस्तों। तो यहाँ पे अप्लाई now का एक ऑप्शन आपको दिखने में मिलेगा दोस्तों। तो अप्लाई now पे अगर आप लोग क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पे, तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आपको दिखने में मिल जाएगा। तो अप्लाई now पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको credit card apply करना है। तो आप लोग यहाँ पे आ सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आपको दिखने में मिल जाएगा। तो आप लोग दोस्तों यहाँ पे आपको जो credit card का ऑप्शन यहाँ पे आपको खोजना होगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग कार लोन भी ले सकते हैं, लोन उनका भी यहाँ पे फीचर्स है। हाँ, करंट अकाउंट, सैलरी अकाउंट दोस्तों, क्रेडिट कार्ड्स दोस्तों, बहुत सारा ऑप्शन दिखने में मिल जाएगा। तो हमको क्रेडिट कार्ड बनाना है तो इसलिए दोस्तों यहाँ पे देखिए क्रेडिट कार्ड का एक ऑप्शन दिखने में मिल जाएगा। तो क्रेडिट कार्ड का जो ऑप्शन दिखने में मिलेगा इसमें आपको क्लिक करना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं क्लिक करके आप लोग को नेक्स्ट पेज में लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा होल्ड करना पड़ता है। तो यहाँ पे जब आप लोग क्लिक करते हैं तो इस पेज में आप लोग आ जाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग you are a existing Axis Bank customer, मतलब अगर आप लोग एक्सिस बैंक का कस्टमर है दोस्तों तो यस कीजिए, अगर नहीं है दोस्तों तो नो पे क्लिक करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्रेडिट कार्ड ऑनलाइन एप्लीकेशन का ये ऑफिशियल फॉर्म है दोस्तों। तो यहाँ पे इसके लिए दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है, मैं जैसे बोल रहा हूँ वैसे ही आपको करना है। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा प्लीज़ दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या बताया कि अगर आप लोग एक्सिस बैंक का कस्टमर है दोस्तों तो येस में क्लिक करना है, अगर नहीं है दोस्तों तो यहाँ पे नो में क्लिक करना है। अगर आप लोग अकाउंट होल्डर है तो आप लोग को जल्दी मिल जाएगा क्रेडिट कार्ड, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों अब मैं हूँ इसीलिए येस में क्लिक करना है। येस में क्लिक कीजिए या नो में क्लिक कीजिए, सेम प्रोसेस है, कुछ चेंज नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग येस या नो कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप लोग इस पेज पे आ जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों तो यहाँ पे तीन गो ऑप्शन दिया गया है, तीन थ्री स्टेप अगर आप लोग फॉलो करते हैं तो आपका एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन में दोस्तों आपको चेक एलिजिबिलिटी, अगर आप एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड पाना चाहते हैं तो आपको चेक करना होगा कि आपका क्रेडिट स्कोर ठीक है कि नहीं, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ बेसिक डिटेल्स में जैसे कि आपका मोबाइल नंबर हो या कस्टमर आईडी। कस्टमर आईडी जब भी आप लोग अकाउंट बनाए होंगे उसी में कस्टमर आईडी रहता है। अगर याद नहीं है दोस्तों तो मोबाइल नंबर जो रजिस्टर है बैंक में दोस्तों वो मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको फिल करना होगा। जैसे यहाँ पे दोस्तों टेन डिजिट का मोबाइल नंबर, साथ में दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ जो है दोस्तों वो यहाँ पे फिल करना है। साथ में अगर आप लोग पैन कार्ड है तो पैन कार्ड भी फिल कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। जब आपका कंप्लीट हो जाए तो यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, नेक्स्ट का ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। तो नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग नेक्स्ट पेज में आ जाते हैं यहाँ पे। तो चलिए यहाँ पे मैं डिटेल्स भर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो मोबाइल नंबर आप लोग वहाँ पे फिल किए तो उसमें एक ओ टी पी आएगा दोस्तों, तो वो ओ टी पी आपको यहाँ पे फिल करना है दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे ओ टी पी फिल करना है दोस्तों, फिर टिक बॉक्स में क्लिक करना है। यहाँ पे अगर आप लोग कोई बैंक कस्टमर आपका हेल्प कर रहा है तो उसका यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी नंबर डालना है, ना अदरवाइज दोस्तों यहाँ पे सबमिट कर देना है दोस्तों, ठीक है। सबमिट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको कुछ बेसिक डिटेल्स यहाँ पे शो करना हो जाएगा दोस्तों। अगर आप लोग एक्सिस बैंक का कस्टमर है तभी आपका शो करेगा, अदरवाइज आपको यहाँ पे फिल करना होगा दोस्तों, ठीक है। तो मैं ऑलरेडी हूँ दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आपका नेम क्या रखना चाहते हैं कार्ड में दोस्तों, वो नाम यहाँ पे आपको फिल करना है। फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे तरफ आना है, यहाँ पे एजुकेशन फिल करना है, जो भी नहीं फिल किया वो फिल करने के बाद येस में क्लिक करना है। येस में क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन दिखने मिल जाएगा। तो जब भी दोस्तों यहाँ पे सॉरी यहाँ पे फिर आपको यहाँ पे पहला वाला ऑप्शन डालने के बाद नेक्स्ट में आपको क्लिक करना है। तो नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग नेक्स्ट पेज में आ जाते हैं। यहाँ पे यहाँ पे बताया गया कि आप सेल्फ एम्प्लॉयड है कि सैलरीड है, ठीक है। तो आपको जो भी ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, अगर सैलरीड है तो आपका अकाउंट कितना है, आपका क्या इनकम है, सब यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप फिल करना पड़ता है। तो यहाँ पे दोस्तों अकाउंट मतलब नेट एनुअल मतलब जो सालाना आपका क्या है सैलरी वो डालना है। साथ में दोस्तों एम्प्लॉय कहाँ के हैं दोस्तों आप लोग, पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट या गवर्नमेंट जो भी है दोस्तों वो सेक्टर यहाँ पे सिलेक्ट करना है। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको बताया गया है कि दोस्तों सोर्स ऑफ फंड, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन में क्लिक करने के बाद दोस्तों सैलरीड कर देना है। उसके बाद ट्रेड दोस्तों इंडस्ट्री, यहाँ पे दोस्तों आप लोग कौन सा इंडस्ट्रीज में काम करते हैं दोस्तों, मैन्युफैक्चरिंग में करते हैं, आई I T में करते हैं दोस्तों, या दूसरा कुछ एडवांस में करना चाहते हैं करते हैं दोस्तों, वो सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे करंट दोस्तों कितना साल आप काम किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग करंटली जो ऑर्गेनाइजेशन का नेम जहाँ पे काम कर रहे हैं, साथ में कितना साल से कितना साल तक आप काम किए हैं दोस्तों, वो आपको यहाँ पे फिल करना होगा।
फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे में नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन में फिर से आपको क्लिक करने के बाद सेकंड स्टेप आपका सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाएगा फॉर्म का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे थर्ड ऑप्शन में कौन सा कार्ड आप लेना चाहते हैं, जो भी कार्ड यहाँ पे दोस्तों आप लोग लेना चाहते हैं दोस्तों वो कार्ड का डिटेल्स पूरा दिया हुआ है यहाँ पे, तो आप लोग अपना हिसाब से पढ़ लीजिए दोस्तों। credit card आप किस में यूज करना चाहते हैं, शॉपिंग में, पेट्रोल पंप में, जहाँ पर भी यूज करना चाहते हैं दोस्तों उस हिसाब से यहाँ पे सिलेक्ट करना है आपको कोई भी एक credit card दोस्तों। जो भी आप credit card सिलेक्ट करते हैं दोस्तों यहाँ पे, उसके बाद दोस्तों वो सिलेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों कुछ कुछ बेनिफिट्स है नीचे में देख सकते हैं, तो आप लोग पढ़ सकते हैं। पढ़ने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फिर दोस्तों सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कोई भी एक कार्ड सिलेक्ट करना है, मतलब सिंगल क्लिक करने के बाद सबमिट करना है। जब भी आप सबमिट कर देते हैं दोस्तों तो यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग लगता है, थोड़ा टाइम लगेगा इसमें। जब भी आपका कंप्लीट हो जाए दोस्तों तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन नंबर आपको प्रोवाइड किया जाता है, रेफरेंस नंबर, इससे आप अपना ट्रैक कर सकते हैं क्रेडिट। बस इतना ही आपको करना है दोस्तों, और आपका credit card within seven day to fifteen days के अंदर आपका होम एड्रेस में आ जाता है। आपको रिसीव करना है, पिन जनरेट करना है दोस्तों, और credit card यूज करना है, बस इतना ही करना है। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब।